हेलो व्यूअर्स, नमस्कार, आदाब, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे। सो गाइस, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में mini garden one two three। आज फिर आए हैं नए वीडियो के साथ, हम हैं आपके साथ। सो गाइस, आज बहुत ही खूबसूरत प्लांट के बारे में बात करेंगे। ASPARAGUS_PLANT, ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है। सो गाइस, अगर आप लोग लगाना चाहते हैं तो ज़रूर लगाएं अपने गार्डन में। और किस तरह से लगाना है और कैसे लगाना चाहिए वो सारा जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको हम देंगे। अगर हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आने वाले वीडियो आप तक पहुंच सके। सबसे पहले बात करते हैं पोट क्या, पोट में हम किस तरह से लगाते हैं और इस पौधा को हम कैसे लगाए हैं वो हम जानकारी दे दें आपको। सबसे पहले हम हाफ इंच बालू दिए हुए हैं, उसके बाद गोबर और मिट्टी मिक्स करके हम इसमें लगाए हुए हैं। आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत तरीके से पौधा हुआ है। ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है और बहुत ही खूबसूरत लगता है इसको दिखने में। और सो गाइस, अगर आप लोग इस पौधा को अब लगाना चाहते हैं तो किस तरह से लगाएंगे वो भी हम आपको बताएंगे। आ, इसमें जो है फल होता है, फल के आ, होने के बाद उससे भी बीज आप निकाल के वो आप लगा सकते हैं। तो फल इसका आप शुरू में जो आता है तो इसका हरा होता है, हरा होने के बाद सूखने के बाद जो है ये फल उसका रेड हो जाता है, रेड कलर हो जाता है। तो उससे आप जो है बीज निकलता है, छोटा-छोटा बीज निकलता है, लगभग पाँच छः बीज पीस करके निकलता है उस अंदर से। तो वो बीज से जो है आप आ, उनसे आप पौधा निकाल सकते हैं। तो उस पौधा से आप निकाल के उसको आप ग्रो करके आप लगा सकते हैं। आ, तो सो, सो गाइस, और उसके बाद जो है इसका कटिंग से भी इसको पौधा आप बना सकते हैं। सो गाइस, अगर हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आने वाले वीडियो आप तक पहुंच सके। और किसी चीज़ की जानकारी चाहिए तो हमारे चैनल में कमेंट कर सकते हैं। और सारा जानकारी हर वीडियो में हम देते ही हैं कि किस तरह से हम लगाते हैं, इसको कैसे लगाना चाहिए, वो सारा वीडियो आपको हम बताते ही हैं। आ, गोबर मिट्टी मिक्स करके। और साल में इस पौधा को अगर लगाने के बाद इसमें कुछ ज़्यादा नहीं करना है, आ, साल में एक बार जो है इसमें गोबर मिक्स करके आप मिट्टी इसमें बदल सकते हैं। उसके बाद इसको सनलाइट में ही रखने रखेंगे तो बहुत अच्छे से इसको ये लगेगा, बहुत अच्छे से जो इसका लास्टिंग भी जो काफ़ी रहेगा इसका। और सो गाइस, आउटडोर इंडोर में आप इस पौधा को ज़रूर लगाएं। बहुत ही खूबसूरत प्लांट है ये और इसका वो इतना देखभाल नहीं होता है, एक बार लगा दिए हैं तो आप निश्चिंत हो गए। इस पौधा को क्या-क्या नाम से बोला जाता है, asparagus मेरी, foxtail कहलाता है ये, उसके fern, उसके बाद shatavari या satari plant, ये सब भी इस ऐसे प्लांट से जाना जाता है। सो गाइस, अगर हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आने वाले वीडियो आप तक पहुंच सके। और किसी चीज़ की जानकारी चाहिए तो हमारे वीडियो में कमेंट कर सकते हैं। हम किस तरह से gardening करते हैं और कैसे करना चाहिए वो सारा जानकारी आपको हर वीडियो के माध्यम से आपको हम देते हैं। और वेजिटेबल गार्डन करते हैं, फ्लावर गार्डन करते हैं और किस तरह से करते हैं, कार्टून में, पॉट में, आप देख सकते हैं कितना तरी, अच्छे तरीके से हम जो है पौधा वगैरह लगाते हैं। सो गाइस, वीडियो अच्छे लगे तो लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और, और किसी चीज़ की जानकारी चाहिए तो वीडियो में कमेंट कर सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.